हेलो दोस्तों, आज हम the rise of nationalism in Europe chapter का सेवेंथ पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं और आज के इस डिस्कशन का टॉपिक है Unification of Italy. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये है आज के यूरोप का मैप। इसमें आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे है इटली, ये है कंट्री इटली। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ का लोकेशंस देख लेते हैं क्योंकि इन कंट्रीज़ का नाम बार बार आज के लेक्चर में आने वाला है। ये है दोस्तों फ्रांस, यूके यानी कि ब्रिटेन, जर्मनी और ये है ऑस्ट्रिया। एक बार और देख लेते हैं, इटली, फ्रांस, यूके, जर्मनी और ऑस्ट्रिया। ठीक है दोस्तों, आइए अब देखते हैं इटली। तो ये है दोस्तों आज का इटली जो कि यूनिफाइड है और ये जो मैप देख रहे हैं ये भी इटली का ही है, लेकिन ये यूनिफिकेशन से पहले का मैप है। और इसमें आप देख रहे होंगे कि इटली के डिफरेंट पार्ट्स को डिफरेंट कलर से शो किया गया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि उस समय इटली के डिफरेंट पार्ट्स डिफरेंट एम्पायर्स और रूलर्स के अंडर में यानी उनके कंट्रोल में आया करते थे। तो हमको आज के इस लेक्चर में यही समझना है कि किस तरीके से ये इटली जो है इतने डिफरेंट पार्ट्स में होते हुए जो है किस तरीके से ये एक इटली में यूनिफाई होता है। तो आइए दोस्तों समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कुछ टाइमलाइन, हम जानने की कोशिश करेंगे कि अभी तक हमने इटली के बारे में क्या-क्या डिस्कशन किया है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि 1796 से 1815 का जो समय था वो नेपोलियनिक वॉर का समय था और इस समय नेपोलियन जो है वो यूरोप के डिफरेंट पार्ट्स में जो है उनके एरियाज़ को कन्क्वेर कर रहा था, जीत रहा था और उसने बहुत सारे एरियाज़ में बहुत सारे चेंजेस लाने की कोशिश की। जिस तरीके से उसने जो है जर्मन स्पीकिंग एरियाज़ में 39 स्टेट्स का कॉन्फेडरेशन बनाया, वैसा ही उसने कॉन्फेडरेशन जो है इटली में बनाने का प्रयास किया था और कुछ हद तक वो उस समय सफल भी हुआ था। बाद में 1815 में बैटल ऑफ वाटरलू में नेपोलियन डिफीट हो जाता है। उसके बाद इसी ईयर में Treaty of Vienna होता है और Treaty of Vienna के जब साइन होता है तो इसी में ऑस्ट्रिया को इटली का परमा, मोडेना, टस्कन, लोम्बार्डी और वेनेशिया जो कि इटली के नॉर्दर्न स्टेट्स थे, इनको जो है ऑस्ट्रिया को दे दिया जाता है। इसके अलावा एक जो फ्रांस था, स्पेन और टू सिसिलीज यानी किंगडम ऑफ टू सिसिलीज जो कि इटली में पड़ता था, यहाँ पे बर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर कर दिया जाता है। और उसके बाद मैप कैसा दिखता है आइए देखते हैं। इसके अलावा जो है 1830 1848 में मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में बताया था कि बहुत सारे रिवॉल्यूशंस हुए थे बहुत सारे पार्ट्स में यूरोप के, लेकिन ये सारे रिवॉल्यूशंस जो है वहाँ के कंजर्वेटिव पावर्स के द्वारा सप्रेस कर दिए जाते हैं, यानी कि उसको कुचल दिया जाता है। तो आइए देखते हैं इटली का यूनिफिकेशन से पहले का मैप। दोस्तों ये है इटली का यूनिफिकेशन सा यूनिफिकेशन से पहले का मैप। इसमें आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे है सार्डिनिया, इसको हम बोलते हैं पिडमोन सार्डिनिया इन दोनों को, और ये दोनों आते थे हाउस ऑफ सेवॉय के कंट्रोल में, जो कि इटली का ही प्रिंसली हाउस था। यानी कि ये एक ऐसा टेरिटरी था, एक ऐसा एरिया था इटली के अंदर उस समय जिस पे, जिसके ऊपर हम कह सकते हैं कि इटली के ही लोग रूल किया करते थे। इसके अलावा लोम्बार्डी, वेनेशिया, परमा, मोडेना और टस्कन, इसके ऊपर ऑस्ट्रियन एम्पायर का रूल हुआ करता था। मैंने आपको बताया अभी कि 1815 में जब Treaty of Vienna हुआ था तो उस समय इन सभी एरियाज़ को ऑस्ट्रियन एम्पायर के कंट्रोल में दे दिया गया था। इसके अलावा दोस्तों ये है पेपल स्टेट, यहाँ पे पोप का रूल हुआ करता था और पोप को प्रोटेक्शन देता था फ्रांस की आर्मी, यानी कि यहाँ के पोप को पेपल स्टेट में रह, जो रहता था उसको जो है फ्रेंच आर्मी के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाता था। इसके अलावा किंगडम ऑफ टू सिसिलीज, जहाँ पे मैंने बताया आपको कि बर्बन डायनेस्टी का रूल हुआ करता था। तो इस तरीके से देख रहे होंगे दोस्तों आप जो है कि इटली उस समय जो है डिफरेंट किंगडम्स के अंदर, डिफरेंट एम्पायर्स के अंदर जो है वो बटा हुआ था। ठीक है, तो टोटल यहाँ पे एक्चुअली सेवन स्टेट्स हुआ करते थे, Piedmont Sardinia, Lombardy Venetia, Parma, Modena, Tuscan, Papal State और किंगडम ऑफ बोथ सिसिलीज। तो आइए हम जानने की कोशिश करते हैं दोस्तों आज के लेक्चर में कि किस तरीके से इन सभी को यूनिफाई करके एक इटली बनाया गया दोस्तों। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन से लीडर थे जिन्होंने यूनिफिकेशन में की रोल प्ले किया। तो इसमें तीन नाम आते हैं, पहला है काउंट डी केवर का, दूसरा है मैजिनी, तीसरा है गैरीबाल्डी। केवर को हम बोलते हैं mind, he was the mind of unification of Italy. ठीक है, क्यों हम माइंड बोलते हैं? क्योंकि जहाँ कहीं भी ऐसी कुछ डिप्लोमेटिक अलायंस करने होते थे, डिप्लोमेटिक डिसीजन लेने होते थे, यानी कि कुछ कूटनीतिक निर्णय लेने होते थे, वहाँ पे केवर अपना दिमाग लगाता था और वो सारे काम वही करता था। जहाँ पे दिमाग की जरूरत पड़ती थी वहाँ पे केवर। दूसरा जो है मैजिनी, उसको हम बोलते हैं कि he was the heart behind the unification of Italy. उसको हम हार्ट क्यों बोलते हैं? क्योंकि लोगों को जो जोड़ने का काम था, लोगों को जो एकत्रित करने का काम था, वो जो है मैजिनी करता था। तीसरा है गैरीबाल्डी। गैरीबाल्डी को हम स्वॉर्ड बोलते हैं, यानी कि तलवार, यानी कि जहाँ भी लड़ाई करने की बात आएगी तो वहाँ पे हेल्प करने आएगा गैरीबाल्डी। अब एक एक करके इनको डिटेल्स में थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। पहले देखते हैं Giuseppe Mazzini. दोस्तों ये है Giuseppe Mazzini, इसके बारे में हमने पिछले लेक्चर्स में भी डिस्कस किया था। Giuseppe Mazzini ने जो है 1830 में जो रिवोल्यूशन हुआ था यूरोप के डिफरेंट पार्ट्स में, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। और इसी के बाद जब ये जो रिवोल्यूशन हुआ था 1830 का, जब ये रिप्रेस कर दिया गया कंजर्वेटिव पावर्स के द्वारा, तो उसके बाद इनको एग्जाइल कर दिया गया, यानी कि देश से बाहर निकाल दिया गया, और ये उसके बाद चले गए फ्रांस में। वहाँ जाने के बाद इन्होंने बहुत सारे सीक्रेट सोसाइटीज़ इस्टेब्लिश की। सीक्रेट सोसाइटी मैंने आपको बताया था कि वो ये वो सोसाइटी थी जिनका काम होता था रिवोल्यूशनरीज को जो है ट्रेनिंग देना और रिवोल्यूशनरी आइडियाज़ को जो है स्प्रेड करना। तो इन्होंने बहुत सारे सीक्रेट सोसाइटीज़ इस्टेब्लिश की। उन्हीं में एक बहुत ही फेमस सीक्रेट सोसाइटी थी जिसका नाम था यंग इटली, और इसमें साठ हज़ार से अधिक मेंबर दोस्तों थे। दूसरा कैरेक्टर है, दूसरा जो व्यक्ति है पर्सनालिटी, वो है Giuseppe गैरीबाल्डी। गैरीबाल्डी जो है ये यंग इटली जो सीक्रेट सोसाइटी जो कि Giuseppe Mazzini के द्वारा जो इस्टेब्लिश किया गया था उसका ये मेंबर था। गिसेप्पी गैरीबाल्डी ने 1834 में एक अपराइजिंग हुआ था, एक, एक आंदोलन हुआ था पिडमोंट में, उसका यूनिफिकेशन करने के लिए ले, को लेकर के, इटली का यूनिफिकेशन करने को लेकर के। तो इस अपराइजिंग में गैरीबाल्डी ने पार्टिसिपेट किया था और बाद में उस अपराइजिंग को वहाँ की कंजर्वेटिव जो पावर्स थी उसके द्वारा रिप्रेस कर दिया गया और इस वजह से जो है फिर वो जगह छोड़ करके और गिसेप्पी गैरीबाल्डी चला जाता है साउथ अमेरिका। बाद में 1854 में वो वापस आता है, किस लिए? इमैनुअल सेकेंड, जो उस समय पिडमोंट सार्डिनिया का जो किंग था इमैनुअल सेकेंड, वो उस समय इटली को यूनिफाई करने के लिए कोशिश करना शुरू करता है, तो उसको सपोर्ट करने के लिए 1854 में गैरीबाल्डी वापस आता है इटली में। तीसरा व्यक्ति है काउंट डी केवर, ठीक है, ये है काउंट डी केवर। तो काउंट डी केवर जो है उसको नाइनटीन सॉरी 1852 में विक्टर इमैनुअल सेकेंड जो कि पिडमोंट सार्डिनिया का किंग था, उसने केवर को वहाँ का चीफ मिनिस्टर अपॉइंट किया। दोस्तों जब ये चीफ मिनिस्टर बनता है तो काउंट डी केवर जो है उसने इटली के यूनिफिकेशन करने का जो मूवमेंट था उसको इसने लीड करना शुरू किया। ये बिल्कुल उसी तरीके से काउंट डी केवर का वही रोल है इटली के यूनिफिकेशन में जो कि बिस्मार्क का रोल है जर्मनी के यूनिफिकेशन करने में, जिसके बारे में हमने पिछले लेक्चर में जो है डिस्कशन किया था। और काउंट डी केवर ने क्या किया, इसने बहुत सारे स्मार्ट डिप्लोमेटिक स्टेप्स लिए, इसने कुछ इकोनॉमिक पॉलिसीज ली यूनिफिकेशन करने के लिए और फाइनली इसने यूनिफाई किया इटली को। तो इसने क्या डिसीजंस लिए उसको हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसने कौन से इकोनॉमिक पॉलिसी को एडॉप्ट किया, इसने कौन से ऐसे रिफॉर्म्स किए पिडमोंट सार्डिनिया में जो कि बाद में जो है बाकी राज्यों के लिए एक आदर्श बना। इसने इस्टेब्लिश किए कुछ बैंक्स दोस्तों, इसने बहुत सारे बैंक्स को इस्टेब्लिश किया पिडमोंट सार्डिनिया में। इसके अलावा उसने बहुत सारे कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ इस्टेब्लिश किए, सिविल राइट्स दिए लोगों को, यानी कि लोगों को कुछ जन अधिकार दिए, लिबर्टी टू प्रेस यानी कि जो प्रेस था उसको उसने स्वतंत्रता दिया कि वो जो चाहे वो पब्लिश कर सकते हैं। इसके अलावा उसने जो बर्थ बेस्ड जो प्रिविलेजेस थे, जन्म के, के आधार पे जो विशेष अधिकार मिलते थे लोगों को, ऐसे सभी विशेष अधिकार को जो जन्म के आधार पे थे उसको उसने ख़त्म कर दिया। दोस्तों ये सारे स्टेप्स लेकर के पिडमोंट सार्डिनिया के अंदर काउंट डी केवर ने जो बाकी जो स्टेट्स थे, जो दूसरे एम्पायर्स के कंट्रोल में आते थे, दूसरे किंगडम्स के कंट्रोल में आते थे, उनको एक तरीके से इसने मैसेज भेजा ऐसा करके कि हम इतने रिफॉर्म्स कर रहे हैं, अगर वो सभी स्टेट्स हमारे पास आ जाएंगे, पिडमोंट सार्डिनिया से अगर वो इंटीग्रेट कर लेते हैं, उनके उनके साथ शामिल हो जाते हैं, तो ये सभी इतने अच्छे जो चेंजेस हैं वो हम उनके स्टेट्स में भी लेके आएंगे। और जब काउंट डी केवर ये सब स्टेप्स ले रहा था तो उसको ये बात पता थी कि फ्यूचर में हो सकता है कि इन सभी जो बाकी स्टेट्स हैं उनको अपने साथ मिलाने के लिए और इटली का यूनिफिकेशन करने के लिए हमको वॉर करना पड़े। इसलिए दोस्तों उसने एक आर्मी भी तैयार की जिसमें 90,000 से अधिक सोल्जर्स जो है उसमें थे। अब इसने डिप्लोमेसी क्या किया उसको हम थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक कंट्री है यूक्रेन और यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट है, इसका नाम है क्रीमिया। इसी क्रीमिया को लेकर के 1853 से 1856 के बीच एक वॉर हुआ। किसके बीच में? ये वॉर हुआ था रशिया और ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में। इसमें फ्रांस और ब्रिटेन एक साइड में थे और दूसरे साइड था रशिया। ठीक है, अब आइए इसको समझते हैं। तो मैंने आपको बताया कि वॉर हुआ और इस वॉर में एक साइड कौन थे? ब्रिटेन और फ्रांस, दूसरे साइड कौन था? रशिया। ठीक है, जब ये वॉर चल रहा था तो इस वॉर से ये एक्चुअली हो रहा था क्रीमिया के ऊपर कंट्रोल करने को लेकर के, इसलिए इसको बोलते हैं क्रीमियन वॉर। तो इस वॉर में जो इटली था उसका कोई रोल नहीं था, उसका कुछ लेना देना नहीं था उसमें, लेकिन फिर भी जो है काउंट डी केवर ने ब्रिटेन और फ्रांस का हेल्प करने के लिए अपने 18,000 सोल्जर्स को जो है वहाँ भेज दिया कि क्रीमियन वॉर में वो पार्टिसिपेट करे और रशिया के अगेंस्ट में और ब्रिटेन और फ्रांस के फेवर में वो लड़ाई करे। ऐसा उन्होंने किया, 18,000 सोल्जर्स को भेजा। बाद में ब्रिटेन और फ्रांस ने जो है ये वॉर, क्रीमियन वॉर जो है जीत लिया। जब इन्होंने जीत लिया तो उसके बाद से 1856 में जब वॉर खत्म हो गया तो पेरिस में एक कॉन्फ्रेंस हुआ जिसको हम बोलते हैं पेरिस कॉन्फ्रेंस। और इस पेरिस कॉन्फ्रेंस में काउंट डी केवर को भी जो है इनवाइट किया गया। जब काउंट डी केवर इस कॉन्फ्रेंस में पहुंचता है तो उसने उन सभी मुद्दों को वहाँ सामने रखा जिसको वो फेस कर रहा था। उसने इसी कॉन्फ्रेंस में फ्रांस और ब्रिटेन के सामने ये बात रखी कि जो ऑस्ट्रियन एम्पायर है और उसके कंट्रोल में जो एरियाज हैं इटली के, वहाँ पे वो लोगों को सप्रेस कर रहा है, वहाँ पे लोगों को वो प्रताड़ित कर रहा है, उनको परेशान कर रहा है। और फ्रांस और फ्रांस और ब्रिटेन दोनों ने जो है इस मामले में इटली का सपोर्ट किया। अब एक प्रॉब्लम थी, प्रॉब्लम ये थी कि फ्रांस और ऑस्ट्रिया, अब मैंने आपको बताया जो है कि काउंट डी केवर ने क्या बताया कि ऑस्ट्रियन जो एम्पायर है वो लोगों को सप्रेस कर रहा है। तो ठीक है, उसने ऑस्ट्रिया का कंप्लेन तो कर दिया जा करके फ्रांस के सामने, लेकिन प्रॉब्लम क्या थी कि फ्रांस और जो ऑस्ट्रिया थे वो दोनों में बहुत ही अच्छे रिलेशंस थे, एक तरीके से दोनों जो है अच्छे फ्रेंड्स थे, वो मित्र राष्ट्र कह सकते हैं कि थे। ठीक है, तो अब यहाँ पे ये मुश्किल थी कि अगर ऑस्ट्रिया के ऊपर अगर फ्यूचर में इटली अटैक करता तो ऐसे केस में फ्रांस जो है उसका सपोर्ट करने आता था। ठीक है, तो इस बात की संभावना थी कि फ्रांस उसका सपोर्ट करने ऑस्ट्रिया का आ जाएगा, इसलिए काउंट डी केवर ने एक डिप्लोमेसी, डिप्लोमेटिक स्टेप्स लिया। क्या उसने किया? उसने जो है केवर ने, काउंट डी केवर ने एक मैट्रिमोनियल अलायंस साइन किया फ्रांस के साथ। मैट्रिमोनियल अलायंस का मतलब ये था कि एक पारिवारिक संबंध स्थापित किए। उस समय जो इमैनुअल सेकेंड जो वहाँ पे रूल कर रहा था, तो उसके परिवार की जो लेडीज़ थी उनकी शादी जो है जो उस समय फ्रांस का जो राजा था नेपोलियन थर्ड, उसके परिवार में कर दिया गया। तो एक तरीके से पारिवारिक संबंध स्थापित हो गया फ्रांस और इटली के बीच में। तो अब इस पारिवारिक संबंध के द्वारा ये हो गया कि फ्यूचर में कभी अगर ऑस्ट्रिया के ऊपर अगर अटैक करता या ऑस्ट्रिया का इटली के साथ लड़ाई होता तो उसमें ये बात श्योर हो गई थी कि फ्रांस जो है वो ऑस्ट्रिया का साथ नहीं देता, क्योंकि जो है अब ऑस्ट्रिया के साथ उसके अच्छे रिलेशंस तो हैं, लेकिन फ्रांस के साथ इटली का सीधे जो है वो पारिवारिक संबंध स्थापित हो गए हैं।
अब हम जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों कि लोम्बार्डी का पहला हम एक एक करके अब देखेंगे कि किस तरीके से सबका यूनिफिकेशन किया गया है, किस तरीके से सभी स्टेट्स को जो है इंटीग्रेट किया गया है। अभी तक उम्मीद है कि जितना मैंने आपको बताया वो समझ में आया होगा, तो इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि सभी चीज़ें आगे इसके बेस पे ही हैं। यह है दोस्तों इटली का मैप और यहाँ पे है लोम्बार्डी और वेनेशिया। मैंने बताया कि लोम्बार्डी, वेनेशिया, परमा, मोडेना और टस्कनी ये सभी जो है ऑस्ट्रियन एम्पायर के कंट्रोल में हुआ करते थे। तो दोस्तों यहाँ पे हुआ क्या कि अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि लोम्बार्डी का किस तरीके से यूनिफिकेशन होता है। तो इसमें क्या होता है, लोम्बार्डी मैंने बताया कि लोम्बार्डी वेनेशिया किसके अंडर में थे, ये थे ऑस्ट्रियन एम्पायर के कंट्रोल में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किया काउंट डी केवर ने, जो केवर था उसने क्या किया कि लोम्बार्डी और वेनेशिया के जो लोग थे उनको उसने इंस्टिगेट किया, उस मतलब यहाँ के लोगों को उसने जो है प्रेरित किया कि आप जो है ऑस्ट्रियन एम्पायर के अगेंस्ट में रेबल कीजिए, विद्रोह कीजिए और कहिए कि जो है हमें पिडमोंट सार्डिनिया से मिलना है और ऑस्ट्रियन एम्पायर से हमें बाहर निकलना है। तो वहाँ के लोगों ने जो है रेबल कर दिया। जब वहाँ के लोगों ने रेबल कर दिया, विद्रोह कर दिया, तो इस बात से जो है ऑस्ट्रिया गुस्सा गुस्से में आ गया और ऑस्ट्रिया ने पिडमोंट सार्डिनिया के अगेंस्ट में एक वॉर डिक्लेयर कर दिया। जब इसने वॉर डिक्लेयर कर दिया तो मैंने बताया कि पिडमोंट सार्डिनिया का और फ्रांस का दोनों के बीच में एक मैट्रिमोनियल अलायंस साइन हुआ था, पारिवारिक संबंध स्थापित हुए थे और इस वजह से पिडमोंट सार्डिनिया ने जो है फ्रांस से हेल्प मांगा और फ्रांस का हेल्प लेकर के उसने क्या किया, ऑस्ट्रिया को हरा दिया और लोम्बार्डी को जो है लिबरेट कर दिया गया, आज़ाद कर दिया गया और लोम्बार्डी जो है वो, ये लोम्बार्डी जो है वो आकर के और सार्डिनिया से इंटीग्रेट हो गया। लेकिन दोस्तों जो है वेनेशिया नहीं हो पाया, वेनेशिया को लिबरेट नहीं करा पाया। क्यों? क्योंकि बीच वॉर में ही जो है फ्रांस ने इसका जो है सार्डिनिया का साथ जो है यानी कि केवर का साथ उसने छोड़ दिया। लेकिन ये ज़रूर हो गया जो है कि इस वॉर के बाद जो वॉर हुआ था ऑस्ट्रिया और पिडमोंट के बीच में, इस वॉर के बाद लोम्बार्डी जो है वो लिबरेट हो गया। और अब देखिए दोस्तों लोम्बार्डी जो है ये पार्ट बन गया किसका, इटली का, यानी कि वो अब उसका इंटीग्रेशन हो गया सार्डिनिया के साथ, ठीक है। तो अब आइए आगे देखते हैं। अब एक स्टेट हो गया दोस्तों, ठीक है ना। अब बाकी को हम एक एक करके देखेंगे। अगला है integration of Parma Modena Tuscany, जो कि 1860 में हुआ था दोस्तों। तो हम देख लेते हैं लोकेशन पहले, ये है परमा, ये है मोडेना और ये है टस्कनी। हम एक एक करके देखेंगे कि इनका जो है इंटीग्रेशन किस तरीके से किया गया। तो यहाँ के लोगों को भी दोस्तों जो है जो काउंट डी केवर था उसने केवर ने जो है यहाँ के लोगों को भी जो है इंस्टिगेट किया कि आप जो है ऑस्ट्रियन रूल के अगेंस्ट में रेबल कीजिए। और यहाँ के लोगों ने देख लिया था कि लोम्बार्डी जो है वो अब सार्डिनिया के साथ मिल गया है, इसलिए यहाँ के लोगों ने भी जो है ऑस्ट्रियन रूल के अगेंस्ट में, जो कि यहाँ पे रूल कर रही थी, उसके अगेंस्ट में उसने रेबल कर दिया यहाँ के लोगों ने। जब यहाँ के लोगों ने रेबल कर दिया तो ऑस्ट्रिया ने क्या किया कि इस बार लड़ाई तो नहीं किया, लेकिन यहाँ पे जो रेबल हुआ था, जो विद्रोह हुआ था, उस विद्रोह को दबाने के लिए लोगों को जो है सप्रेस करना शुरू किया और उनको टॉर्चर करना शुरू किया।
जब ऑस्ट्रिया ने परमा, मोडेना और टस्कनी के लोगों को टॉर्चर करना शुरू कर दिया, उसके बाद से केवर ने क्या किया, वो सीधे पहुँच गया ब्रिटेन के पास और ब्रिटेन से जाकर के बोला जो है कि ऑस्ट्रिया जो है हमारे यहाँ के लोगों को, जो इटालियन लोग हैं, उनको परेशान कर रहा है, टॉर्चर कर रहा है। अब ब्रिटेन के पीएम ने क्या कहा, उसने कहा कि इटली के अंदरूनी मामले में किसी भी देश को कोई भी प्रकार की जो है इंटरफेयर करने का कोई राइट नहीं है, कोई अधिकार नहीं है, और इसीलिए ऑस्ट्रिया को वहाँ पे इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। तो इस, इस तरीके से क्या हो गया, अब ये क्लियर हो गया था कि अब ऑस्ट्रिया के पास ना ब्रिटेन का सपोर्ट मिलेगा और ना ही फ्रांस का। क्यों? क्योंकि ब्रिटेन ने कह दिया कि वो इंटरनल अफेयर है, इंटरनल मामले हैं उसका सार्डिनिया का, और उसके साथ कोई आ, उसमें कोई जो है इंटरफेयर नहीं करेगा, और फ्रांस के साथ तो इसके पारिवारिक संबंध थे ही जो है, ठीक है। तो अब ये क्लियर था कि अगर ऑस्ट्रिया से लड़ाई अगर होती तो ब्रिटेन और फ्रांस दोनों में से कोई भी उसका साथ देने नहीं आता। लेकिन इस बार जो है लड़ाई की नौबत नहीं आई। इस बार केवर ने एक केवर ने जो है एक नया चाल चला। उसने क्या कहा, उसने कहा कि एक काम करते हैं, परमा, मोडेना और टस्कनी के लोगों को ही डिसाइड करने देते हैं कि वो क्या चाहते हैं। हम उनसे ही पूछ लेते हैं कि वो सार्डिनिया के साथ आना चाहते हैं या ऑस्ट्रिया के साथ जाना चाहते हैं, ठीक है। तो उसके बाद एक प्लेबिसाइट कराया गया। प्लेबिसाइट को हम हिंदी में बोलते हैं जनमत संग्रह, यानी कि लोगों से पूछा जाए कि वो क्या चाहते हैं। तो वहाँ पे प्लेबिसाइट कराया गया और प्लेबिसाइट जब हुआ तो वहाँ के लोगों ने डिसाइड किया कि they want to merge with Piedmont Sardinia, यानी कि वो पिडमोन सार्डिनिया से मिल करके रहना चाहते हैं, और इस तरीके से ऑस्ट्रिया के कंट्रोल से ये स्टेट्स भी जो है वो बाहर चले गए। तो अब दोस्तों जो है लोम्बार्डी, पिडमो लोम्बार्डी, इसके अलावा जो है परमा, मोडेना और टस्कनी, ये सभी स्टेट जो है वो सार्डिनिया के साथ इंटीग्रेट हो गए। अब बचता है वेनेशिया, पेपल स्टेट और किंगडम ऑफ टू सिसिलीज। अब आइए इनके बारे में देखते हैं। अब हम देखेंगे टू सिसिलीज जो साउथ में है इटली के, उनका इंटीग्रेशन किस तरीके से हुआ। उनका इंटीग्रेशन भी दोस्तों 1816 में हुआ था। तो ये जो टू सिसिलीज है यहाँ पे देखिए, ये है किंगडम ऑफ टू सिसिलीज, ठीक है। तो यहाँ पे जो है किस तरीके से इस एरिया को इंटीग्रेट किया गया, ये हमको इस अब जो है जानने की कोशिश करना है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे रूल होता था बर्बन डायनेस्टी का, और मैंने दोस्तों आपको बताया कि बर्बन डायनेस्टी जो है, ये जो फैमिली थी, इसी फैमिली का रूल होता था फ्रांस में और इसी फैमिली का रूल था स्पेन में। अब प्रॉब्लम क्या है कि प्रॉब्लम ये है कि अगर केवर कोशिश करता कि यहाँ का जो बर्बन डायनेस्टी है उसको वो हटाए, तो जो बर्बन डायनेस्टी यहाँ रूल कर रहा था, ठीक है, इसी की फैमिली तो रूल कर रही थी फ्रांस में भी, तो फ्रांस फिर जो है वो अपोज कर देता। तो इसलिए इसने क्या किया, इसने एक दूसरा यहाँ पे टेक्निक अपनाया।
इसी समय क्या हुआ था कि सिसली के लोगों ने भी जो है वो रेबल करना शुरू कर दिया था बर्बन डायनेस्टी के अगेंस्ट में, वो सड़कों पे आ गए थे। और जब वो सड़क पे आ गए तो केवर को लगा कि ये सही समय है और अब हमको जो है कोशिश करना चाहिए सिसलीज को सार्डिनिया के साथ मिलाने के लिए। तो उसने क्या किया, खुद तो सामने नहीं आया, वो खुद सामने इसलिए नहीं आया क्योंकि जो है उसको पता था कि अगर वो खुद सामने आता तो फ्रांस के साथ संबंध खराब हो जाते। उसने गैरीबाल्डी को बोला दोस्तों, गैरीबाल्डी को मैंने बताया था, गैरीबाल्डी को बोलते थे स्वार्ड, यानी कि जहाँ लड़ाई की जरूरत पड़ेगी वहाँ पे कौन सामने आएगा, वहाँ पे आएगा गैरीबाल्डी। तो अब की बार उसने क्या किया, गैरीबाल्डी को रेजिस्टेंस का फेस बना दिया, ठीक है, यानी कि अब गैरीबाल्डी को सामने कर दिया गया। गैरीबाल्डी ने क्या किया, गैरीबाल्डी के पास एक आर्मी थी जिसको बोलते थे रेड शर्ट आर्मी, क्योंकि इसमें जो मेंबर्स थे वो रे-, रेड कलर का शर्ट पहना करते थे, इसलिए इनको रेड शर्ट आर्मी बोला जाता था। तो गैरीबाल्डी जो है अपनी रेड शर्ट आर्मी लेकर के, जिसमें करीब तीस हज़ार सैनिक थे, उनको लेकर के वो सिसिलीज में एंटर कर जाता है। और फिर वहाँ का जो राजा था, ठीक है, जो कि बर्बन डायनेस्टी का था, उसको उसने वहाँ से हटा दिया। और फाइनली जो है वहाँ के लोकल प्रेसिडेंट्स जो थे, जो वहाँ के लोकल किसान थे, उनकी मदद से, अ, यहाँ के बर्बन डायनेस्टी को हटा करके और सिसिलीज को जो है इंटीग्रेट कर दिया गया दोस्तों। तो अब जो है ध्यान दीजिए, लोम्बार्डी हो गया, परमा, मोडेना, टस्कनी, ठीक है, लोम्बार्डी, परमा, मोडेना, टस्कनी और ये हो गया किंगडम ऑफ बोसिसलीज। तो ये सभी इंटीग्रेट हो गए। अब क्या बचता है, अब बचता है वेनेशिया और पेपल स्टेट। तो आइए अब इनको देखते हैं। अब हम देखेंगे वेनेशिया का इंटीग्रेशन किस तरीके से हुआ। वेनेशिया का इंटीग्रेशन हुआ दोस्तों 1866 में, ठीक है। अब फिर से देखते हैं मैप, यहाँ पे है वेनेशिया, इसका इंटीग्रेशन किस तरीके से हुआ हमको ये जानना है। तो हुआ क्या था कि, अ, 1861 में एक्चुअली केवर जो है वो डेट कर जाता है, यानी कि 1861 में जो है केवर की मृत्यु हो गई। और इसी के बाद जो है इमैनुअल सेकेंड को, अ, यूनाइटेड इटली का जो है किंग प्रोक्लेम कर दिया गया, यूनाइटेड इटली का किंग डिक्लेयर किया गया। और अब जो दो स्टेट्स बचे थे, वेनेशिया और पेपल स्टेट, इनको यूनिफाई करने की जो जिम्मेदारी थी वो थी इमैनुअल सेकेंड के ऊपर। अब इमैनुअल सेकेंड क्या करता है वही हमको जानना है। अब देखिए ऑस्ट्रिया का यहाँ पे रूल हुआ करता था वेनेशिया में, ये मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि लोम्बार्डी, वेनेशिया, परमा, मोडेना और टस्कनी, इसके ऊपर जो है ऑस्ट्रिया का रूल था। तो लोम्बार्डी, परमा, मोडेना और टस्कनी को तो ले लिया गया था, अब वेनेशिया भी नहीं मिला था जो है, तो वेनेशिया को जो है लिबरेट कराना था, आज़ाद कराना था। तो एक यहाँ पे टेक्निक जो है, एक जो है बहुत ही बड़ा जो है एक प्लान जो है बनाता है इमैनुअल सेकेंड। होता क्या है कि ऑस्ट्रिया जो था वो इटली और प्रशा दोनों का जो है वो कॉमन एनिमी था, दोनों का दुश्मन था। और आपको पता है कि दुश्मन का दुश्मन यानी कि दोस्त, ठीक है, यानी कि जो है इटली और प्रशिया दोनों का जब दुश्मन है, ठीक है, तो इटली का जो है दोस्त हो गया प्रशिया। और मैंने पिछले लेक्चर में दोस्तों जब जर्मनी का यूनिफिकेशन मैं आपको बता रहा था तो मैंने आपको बताया था कि प्रशिया जो है उसी ने जो है लीड किया था जर्मनी का यूनिफिकेशन करने के लिए, ठीक है। और जर्मनी का बहुत सारा एरिया जो है वो ऑस्ट्रिया के कंट्रोल में था, यानी कि ये बात क्लियर थी कि प्रशिया और ऑस्ट्रिया के बीच में लड़ाई होती। तो 1866 में एक लड़ाई हुई प्रशिया और ऑस्ट्रिया के बीच में, उसको हम बोलते हैं बैटल ऑफ सेडोवा। तो जब ऑस्ट्रिया जो है बैटल ऑफ सेडोवा में जो है बिजी था प्रशिया के साथ लड़ाई करने में, तो उसी समय क्या किया इटली ने, इटली ने भी जो है अटैक कर दिया इसके ऊपर, ऑस्ट्रिया के ऊपर अटैक कर दिया। और इस तरीके से उसने वेनेशिया को भी जो है आप अपने जो है टेरिटरी में, इटली में उसने इंटीग्रेट कर लिया, वेनेशिया को भी मिला लिया। तो इस तरीके से दोस्तों अब जो है लोम्बार्डी, ठीक है, Parma, Modena, Tuscany, kingdom of Two Sicilies और वेनेशिया, ये सभी इंटीग्रेट हो चुके हैं। अब सिर्फ एक स्टेट बचा है, कौन सा? पेपल स्टेट। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि पेपल स्टेट को किस तरीके से इंटीग्रेट किया गया। तो अब हम देखते हैं इंटीग्रेशन ऑफ पेपल स्टेट। इसको हम रोम भी बोलते हैं दोस्तों। ये 1870 में इंटीग्रेट किया गया था। तो ये है पेपल स्टेट, ठीक है। तो पेपल स्टेट में जो है वो पोप के कंट्रोल में था, ठीक है ना। पोप आप जानते होंगे कि जो कैथोलिक्स क्रिश्चियन होते हैं पूरे वर्ल्ड के, उनका स्पिरिचुअल लीडर माना जाता है पोप को, ठीक है। तो पोप यहाँ पे रूल करता था और पोप को जो है फ्रांस की जो आर्मी थी वो उसको प्रोटेक्ट करती थी, यानी कि पेपल स्टेट में फ्रांस की आर्मी रहा करती थी और वो इसको प्रोटेक्शन देती थी पोप को, ठीक है। उसी समय 1870 के, के समय में क्या हुआ कि एक हुआ battle, battle of Sedan. Battle of Sedan हुआ था फ्रांस और फ्रांस और प्रशिया के बीच में, ठीक है। तो फ्रांस और प्रशिया के बीच में जब लड़ाई हुई तो प्रशिया एक पावरफुल उस समय टेरिटरी हुआ करता था। तो फ्रांस को लगा जो है कि अब हमको सब अपनी सेना को मिला करके और प्रशिया के अगेंस्ट में वॉर कर देना चाहिए। तो उसने क्या किया कि फ्रांस ने जो उसकी आर्मी यहाँ पर्पल स्टेट में हुआ करती थी उसको उसने वापस बुलाया कि अभी हमको जो है प्रशिया से लड़ाई करनी है। जैसे ही पर्पल स्टेट से फ्रांस ने अपनी आर्मी को बैटल ऑफ सेडान में पार्टिसिपेट करने के लिए वापस बुलाया, उसी समय इटालियन आर्मी पेपल स्टेट में एंटर कर जाती है और उस तरीके से जो इस तरीके से पेपल स्टेट को भी जो है इटली में इंटीग्रेट कर लिया गया और इस तरीके से इटली का इंटीग्रेशन दोस्तों कंप्लीट हुआ। लेकिन जो यहाँ पे जो पोप का रूल हुआ करता था उस पोप को वहाँ से नहीं हटाया गया। क्यों? क्योंकि पोप को जो है कैथोलिक्स का जो है स्पिरिचुअल लीडर माना जाता है। तो अगर पोप को हटा दिया जाता तो सभी जो कैथोलिक्स जो क्रिश्चियन है वो लोग केवर के सॉरी जो लोम्बार्डी सॉरी जो सार्डिनिया है जो ये जिसने इसको लीड किया था इमैनुअल कांट, इमैनुअल जो सेकेंड जो रूलर था यहाँ का, उसके अगेंस्ट में आ जाते हैं। तो इसलिए जो है उसने क्या किया कि पेपल स्टेट के अंदर ही एक वेटिकन सिटी स्टेब्लिश किया गया और वेटिकन सिटी जो 10 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया था उसके ऊपर कंट्रोल दे दिया गया पोप का, यानी कि जो है पोप जो है उसकी सॉवरेनिटी थी वहाँ पे वेटिकन सिटी के ऊपर, जो आज भी है। आज भी जो है वेटिकन सिटी का अपना नाम जो है जीके के रूप में सुनते होंगे कि वर्ल्ड की सबसे छोटी कंट्री कौन सी, तो वेटिकन सिटी। तो ये दोस्तों एक छोटी कंट्री हम कह सकते हैं, वो रो, रोम के अंदर में ही है, ठीक है। और इस रोम को ही बाद में जो है यूनिफिकेशन के बाद इटली ने अपना जो है कैपिटल बनाया। और ये वेटिकन सिटी जो थी यहाँ पे आज भी जो है पोप का रूल चलता है और इसमें इटली जो है इंटरफेयर नहीं करता है, लेकिन वो छोटा सा एरिया है, दस दस टेन स्क्वायर किलोमीटर का एक एरिया है। तो इस तरीके से दोस्तों जो है यूनिफिकेशन जो है कंप्लीट हो गया। तो Lombardy, Venetia, Parma, Modena, Tuscany, Papal State और किंगडम ऑफ टू सिटीज सबको जो है इंटीग्रेट कर लिया गया। जो सेवन स्टेट से सबको जो है इंटीग्रेट कर लिया गया और इस तरीके से इटली का यूनिफिकेशन कंप्लीट हो गया दोस्तों। इटली का यूनिफिकेशन जब कंप्लीट हो गया तो किंग कौन था यूनिफाइड इटली का, वो था इमैनुअल सेकेंड, जो मैंने आपको शुरू में ही बताया था। लेकिन दोस्तों एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ आपके बुक में दी हुई है कि इटली का यूनिफिकेशन तो हो गया, लेकिन उसके बाद भी जो है जो बहुत बड़ी पॉपुलेशन इटली की थी, जिसमें मोस्टली पीपल जो है इलिटरेट थे, उनको जो है बहुत ज़्यादा Liberalism के बारे में, नेशनलिज्म के बारे में कोई आइडिया नहीं था। वो बस पार्टिसिपेट कर रहे थे और जहाँ लड़ाई करने के लिए बोला जा रहा था वो लड़ाई में पार्टिसिपेट कर रहे थे, मोस्टली गैरीबाल्डी के साथ, ठीक है। तो वो जब गैरीबाल्डी के साथ लड़ाई करते थे तो बार बार ये बात कहा जाता था कि हम इटालिया के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। तो उनको यही नहीं पता था कि इटालिया का मतलब क्या है, इटालिया कौन है। तो उनको लगता था कि जो ला टैलिया, इटालियन यानी कि ला टैलिया जो है वो विक्टर इमैनुअल जो किंग है उसकी वाइफ का नाम है। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आपके बुक में दिया हुआ है। तो दोस्तों आज के इस लेक्चर में बस इतना ही है। अब आइए कुछ देखते हैं प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन जो आज के लेक्चर पे बेस्ड हैं। 2014 और 18 में पूछा गया है describe the process of unification of Italy. उम्मीद है कि जितना मैंने आपको बताया समझ में आया होगा। अगर ये पाँच नंबर का ये क्वेश्चन पूछा जाता है फाइव मार्क्स का, तो फाइव पॉइंट्स, कोई भी फाइव पॉइंट्स लिखिए जितना मैंने आपको कहानी सुनाया आज, तो उसमें से वो फाइव पॉइंट्स जो लिख देंगे वो सही है। सेकेंड क्वेश्चन पूछा गया describe the events which led to proclamation of Victor Emmanuel second as king of unified Italy. तो आप कोई भी इवेंट लिखिए, उसमें आप इवेंट लिख सकते हैं कि काउंट डी केवर जो है वहाँ का चीफ मिनिस्टर बनता है, उसके बाद से उसने कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी, किससे लड़ी, किस तरीके से उसने डिफरेंट स्टेट्स को यूनिफाई किया, इन सबको लिख सकते हैं। तो यही इसका आंसर होगा। थर्ड क्वेश्चन है discuss the role of Mazzini, Garibaldi and Cavour. उम्मीद है कि आपको इनके बारे में समझ में आया होगा। इस टाइप के क्वेश्चन जिसमें तीन नाम होते हैं, जनरली इस टाइप के क्वेश्चन जो है तीन नंबर के ही पूछे जाते हैं, तो तीनों के बारे में आप एक एक दो दो पॉइंट लिख देंगे तो आपका आंसर जो है वो कंप्लीट मान लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस लेक्चर में बस इतना ही है। और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा तो आप प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, अगर आप टीचर हैं तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए। और अगर कोई भी अगर आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए, मैं उसका तुरंत उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। थैंक यू दोस्तों।